दोस्तों, आज हमारे पास है seagate की backup plus slim two TB hard drive. ये तीन साल के डेटा रिकवरी ऑप्शन के साथ आती है। दोस्तों, मेरा नाम है रोहित और स्वागत है आपका मेरे चैनल rohits tech blog पर। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। हमारे पास आज है Seagate backup plus slim two T B hard disk. तो सबसे पहले फ्रंट पे आपको क्रिएट माइलो सॉफ्टवेयर का वन ईयर का ऑफर मिल जाता है, जो आपकी बेसिकली वीडियोज़ और फोटोज़ को ऑर्गेनाइज करने के लिए यूज़ होता है। Then side पे आपको कुछ इंफॉर्मेशन मिलती है एंड then back पे आपको कनेक्ट मतलब डिफरेंट डिफरेंट सपोर्टेड, जो कि विंडोज़ और मैक दोनों ही सपोर्टेड है। यहाँ पे ये ऑप्शंस मिल जाते हैं। साइड में आपको M R P tag and import information देखने को मिलती है। तो इसका एम आर पी जो है वो सेवन ट्रिपल नाइन है, बट अमेज़ोन पे इस टाइम पे ये फाइव टू डबल नाइन में लिस्टेड है एंड मुझे ये फोर्टी सिक्स हंड्रेड के अराउंड पड़ी है। साइड में आपको यहाँ पे ये भी देखने को मिलता है Adobe create cloud photography plan, जो कि फोर मंथ्स की मेंबरशिप है आपकी। तो इस हार्ड डिस्क के साथ आपकी तीन साल की रिकवरी सर्विसेज, एक साल का क्रिएट माइलो सॉफ्टवेयर का offer and then Adobe creative cloud photography plan for four months, ये आपके फ्री आते हैं। तो अब चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको कुछ पेपर वर्क देखने को मिलता है। ये माइलो क्रिएट सॉफ्टवेयर आपको कैसे रिडीम करना है। Then we have this information, और ये अडोब क्रिएटिव क्लाउड आपको कैसे रिडीम करना है। देन यहाँ पे ये seagate का अपना मैनुअल है, यहाँ पे थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है, होपफुली इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और फिर यहाँ पे हम देखते हैं एक पैकेजिंग के अंदर ब्लू कलर की hard disk and one USB to normal hard disk cable, and ये U S B three point zero and U S B two point zero दोनों ही सपोर्ट करती है। तो I guess ये U S B three point zero cable है, हाँ, जैसा कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है यू एस बी थ्री केबल। तो अब इसको ओपन करते हैं हम लोग। थोड़ी सी सिक्योर पैकेजिंग यहाँ पे, क्योंकि ये बहुत ही डेलिकेट चीज़ें हैं, कंप्यूटर हार्डवेयर टूटने का खतरा बहुत रहता है शिपिंग के दौरान।
और ये आपकी cable and this hard disk is pretty slim, बहुत ही ज़्यादा slim है ये एंड बहुत ही ज़्यादा हैंडी है। तो आई, मुझे नहीं लगता इसको कैरी करने में, इधर उधर करने में कोई प्रॉब्लम होगी है। और ये दो टी बी की हार्ड डिस्क है तो आई थिंक उस हिसाब से काफ़ी ही पतली, काफ़ी ही slim है। तो चलिए अब इसको ओपन करते हैं and then let's have a feel. तो यहाँ पर यहाँ पर आपको टॉप पे ये हार्ड डिस्क का कनेक्टर देखने को मिलता है। यहाँ पे seagate की ब्रांडिंग है। देन यहाँ पे इंडिकेटर है, बॉटम में कुछ नहीं है, साइड में कुछ नहीं है। एंड then back में there is some bar coding and other information, model number backup plus slim. देखने में ये हार्ड डिस्क काफ़ी अच्छी है, काफ़ी ही हैंडी है, काफ़ी अच्छी लग रही है। तो चलिए अब इसको अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करके इसके स्पीड टेस्ट करते हैं। तो हमारे पास ये seagate की हार्ड डिस्क है, इसे अब हम कनेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैक के साथ मैंने एक U S B C adapter connect किया है जो H D M I, U S B C और यू एस बी आउटपुट देता है। अब हम इसको हार्ड डिस्क के साथ कनेक्ट करते हैं। तो अब देखिए हार्ड डिस्क ऑन हो गई है, इंडिकेटर ऑन हो गया है, backup नाम की एक drive आ गई है। तो यहाँ पे आपको कुछ फाइल्स मिलती हैं जो start here for Mac, start here for Windows and warranty files हैं। तो आप इस पर क्लिक करके आगे अपना प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं drive रजिस्ट्रेशन का। तो मैं रजिस्ट्रेशन करके आगे रेडी करके फिर हम लोग इस पर फाइल ट्रांसफ़र की स्पीड देखते हैं कितनी आती है। तो दोस्तों अभी हम करने जा रहे हैं अपनी Seagate two T B backup plus slim hard disk का स्पीड टेस्ट। यहाँ पर हमारे पास सॉफ्टवेयर है जो ब्लैक मैजिक का डिस्क स्पीड टेस्ट सॉफ्टवेयर है, जो आपको एप्पल ऐप स्टोर पे, मैक ऐप स्टोर पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा एंड इससे आप अपना टेस्ट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे हार्ड डिस्क को कनेक्ट कर दिया है यू एस बी सी पोर्ट के थ्रू एक अडेप्टर को यूज़ करके, क्योंकि ये हार्ड डिस्क जो है U S B three point zero cable के साथ आते हैं, तो हमने U S B three point zero compatible adapter के साथ इसको कनेक्ट कर दिया है, जो कि Amazon Basics अडेप्टर है। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ से हम टारगेट डिवाइस, टारगेट drive को सिलेक्ट करते हैं, backup plus slim, और इसी के साथ अब हम स्पीड टेस्ट को कमेंस करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको अभी 100 एम बी पी एस के अराउंड की स्पीड देखने को मिल रही है, जो कि राइट स्पीड है। तो 120 के अराउंड जो है मेंशन था वेबसाइट पे, और यहाँ पे रीड स्पीड जो है आपको 130 एम बी पी एस की कांस्टेंट मिल रही है। तो राइट स्पीड जो है वो 110 तक शुरू हुई थी, देन 90 के अराउंड गई और देन 119 पे आके लास्ट में रुकी है। फर्स्ट और ये सेकेंड राउंड ऑफ यहाँ पे टेस्टिंग शुरू हो गई है, जिसमें ये 123 एम बी पी एस के आसपास आपको स्पीड मिल रही है राइट में, और 118, 120, 122 एम बी पी एस के अराउंड आपको स्पीड मिल रही है रीड में। तो अभी ये थर्ड टेस्ट खत्म हुआ जिसमें 125 twenty five Mbps is the write speed and 130 Mbps is the read speed. तो दोस्तों ये 120 Mbps के अराउंड की जो स्पीड है ये एक काफ़ी अच्छी स्पीड है इस हार्ड डिस्क के लिए, और ये मेरा जो यूज़ केस है, मेरा जो काम है उस, उसके लिए एकदम परफेक्ट बैठती है। वहीं पे अगर मैं एक फास्ट एस एस डी लेता इस टाइम पे जो seagate की आती है वो एक टी बी की हार्ड डिस्क अराउंड ग्यारह बारह हज़ार की आती है, और ये जो एक हार्ड डिस्क है मेरे को साढ़े चार हज़ार, four thousand seven hundred something की पड़ी है। तो दोस्तों अगर मेरे को दो टी बी की हार्ड डिस्क जो एक फास्ट एस एस डी के मुकाबले हाफ प्राइस पे मिली है तो ये मेरे लिए आई थिंक अभी मेरे लिए काफ़ी है। मेरा यूज़ केस के लिए अभी जो है ये हार्ड डिस्क काफ़ी है।
तो दोस्तों इस हार्ड डिस्क का प्राइस अमेज़न पे इस टाइम पे फाइव टू नाइन नाइन यानी कि पाँच हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये है, और मेरे को ये hard drive पाँच चार हज़ार सात सौ रुपये की पड़ी है, पाँच सौ रुपये का कार्ड डिस्काउंट मिला के। तो इस प्राइस रेंज में दो टी बी की हार्ड डिस्क एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, और ये एक फास्ट हार्ड डिस्क है, जैसा कि हमने देखा अपने टेस्ट में कि ये बहुत ही तेज़ी से डेटा ट्रांसफ़र कर पा रही थी। इस प्राइस रेंज में एक फास्ट हार्ड डिस्क जो 100 Mbps plus पे आपका डेटा ट्रांसफ़र कर पा रही है और दो टी बी के storage के साथ, वो एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, क्योंकि मेरा एनालिटिक्स मेरे को बताते हैं कि छप्पन परसेंट लोगों ने बिना सब्सक्राइब किए वीडियोस को देखा है। तो आप सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाता आपका। It will help my channel grow. और अगर आपको ये डिवाइस परचेज करना है या हार्ड डिस्क परचेज करनी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।